Hello students, class 8 social science, chapter 3 nationalism in India. ये कंप्लीट सॉल्यूशन तो नहीं है, ये पार्ट वन है जिसमें आपको क्वेश्चन वन के सारे क्वेश्चन मिल जाएँगे। और स्टार्ट करने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो और वो जो बेल आइकन होती है उसे भी आप प्रेस कर दो। तो स्टार्ट करें, लेट्स स्टार्ट। ये हिस्ट्री का चैप्टर है, chapter three nationalism in India. उसका क्वेश्चन वन का वन है, what factors played a major role in the rise of nationalism in India. राष्ट्रवाद ये राष्ट्रीयता बढ़ावा देने के लिए या बढ़ने के लिए कौन से फैक्टर्स थे जिन्होंने बहुत बड़ा रोल निभाया। तो उसका आंसर काफ़ी बड़ा है एक्चुअली, तो हर स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लेना और लिख देना गैलरी में से। तो नेक्स्ट देखें, और ये आंसर का फर्स्ट पार्ट है, यानी बाकी का आंसर बाकी दो स्लाइड्स में या आगे वाली स्लाइड्स में आपको मिलेगा। ये क्वेश्चन वन का जो बाकी का पार्ट है उसी का ही आंसर है। ये बहुत बड़ा आंसर है, लॉन्ग आंसर है। तो मैंने जैसे पहले भी बोला, आप स्क्रीनशॉट लेके आप लिख सकते हैं, तो यही मेथड अपनाइए तो बेटर रहेगा। इसका बाकी का पार्ट देखें। क्वेश्चन टू है, describe the activities of the Indian National Congress in its initial phase. शुरुआती दौर में इंडियन नेशनल कांग्रेस की क्या-क्या एक्टिविटीज़ हुई थी वो बतानी है। तो ये पूरा आंसर आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, आप देख सकते हैं। और सजेशन ध्यान में रखिएगा कि स्क्रीनशॉट लेना है और लिखना है। तो आगे देखें, क्वेश्चन थ्री है, what were the consequences of the partition of Bengal. जो बंगाल का डिवीजन हुआ था यानी पार्टीशन हुआ था, दो टुकड़े हो गए थे, तो उसके परिणाम यानी रिजल्ट क्या आए, कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब होता है रिजल्ट क्या आए, तो वो पूरा आंसर देना है। तो आगे बढ़ें। थर्ड क्वेश्चन के दो पॉइंट्स आपको यहाँ पे और मिल जाएँगे, वो भी आपको लिखने हैं। और क्वेश्चन फोर दे रखा है, how did the need for national education arise in India. राष्ट्रीयता की शिक्षा देने की ज़रूरत क्यों पड़ी, तो उसका आंसर भी यहाँ पॉइंट वाइज ही मैंने लिखे हैं सारे। तो आपको जिस तरह मैंने इधर लिखे हैं वैसे ही आपको लिखने हैं अपनी फेयर कॉपी में। तो लेट्स सी इसके कहाँ पे पॉइंट्स कंप्लीट होते हैं। ये फर्स्ट पार्ट है इसका।
और यहाँ पे ये फोर क्वेश्चंस कंप्लीट हुए और ये इस CHAPTER 3 का सॉल्यूशन का पार्ट 1 है। पार्ट 2, अ, भी पोस्ट हो जाएगा, तो आप देखते रहिए। Students, class 8 social science chapter 3 nationalism in India question 1 जो था उसके सॉल्यूशन ओवर हुए और पार्ट 2 में आपको क्वेश्चन 2 के बाद के सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे। तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर लेना और वो जो बेल आइकन होती है उसे भी आप प्रेस कर देना। Thanks for watching, thank you so much.